तो देखें फ्रेंट्स ये चॉकलेट स्पंच केक तयार है मेरा, तो इसे अब दी मोल्ड करते हैं सबसे पहले, दी मोल्ड करने के बाद फिर गार्नेशिंग और आइसिंग सब करेंगे, तो चॉकलेट ट्रफल केक बनाने की तयारी है, सबसे पहले दी मोल्ड करेंगे, फिर से बीच से काटेंगे, चलिए देखते हैं क्या क्या करते है, तो ये चॉकलेट स्पंज केक है, तो इसको अब हम डी मॉल करते हैं सबसे पहले, तो इसको हलका हलका चारो तरफ से थोड़ा सा हलका सा एज को चाकु से इस तरह कर लेने से जोड़, अगर कहीं पर थोड़ा सा चिपक रहा होगा, केक तो वो चिपकेगा नहीं, अलाकि जिपकता है नहीं, फिर भी, यह देखिया, बिलकुल कहीं कुछ चिपका नहीं, बहुत अच्छा केक बन गया हमेरा, और यह इसी तरह से, यह बड़ा पेपर मैंने हटा दिया, और यह देखिये, इसे अब बीट से, यहां से काटूंगी, उसके बाद तर, माकी प्रोसीजर करेंगे, तो पहले हम लोग चॉकलेट का जो गनाश है, वो बना लेते हैं, चलिए, इसे रखते हैं, और चॉकलेट का गनाश बनाते हैं, देखिये, चॉकलेट गनाश बनाने के लिए, मैंने यह डाक कंपाउंड लिया है, और यह 400 ग्राम्स है, तो यह डाक चॉकलेट 400 ग्राम्स है, और इसका प्राइस 140 है, तो ज्यादा तर यह बादार में मॉट्डे का ही डाक कंपाउंड चलता है, तो इसी से हम बनाते हैं, 200 ग्रैम्स लेंगे, यह देखिए ऐसा दिखता है, इसको तोड़ लेंगे, इन दोनों का हम बनाएंगे, तो सबसे पहले इसको, इसको कटिंग कर लेंगे, इस तरह से चोटे-चोटे फ्लेक्स में चोकलेट्स को, तकि इनको गलाने में जो अभी हम इसमें गनाश बनाएंगे, तो इसमें आसानी रहेगी, तो यह इस तरह से पूरे चोकलेट्स को काट लेंगे, यह देखिए इसी तरह, इस तरह से पुरा सब काट लेंगे, तो यह देखिए इसे, मैंने चोटे-चोटे ठुकड़ों में चोकलेट्स को काट लिया, तो इस तरह, अब इसमें यह फ्रेश अमूल क्रीम डाल करके, उसके बाद फिर गैस पर चड़ाऊंगे, गैस पर चड़ाने के बाद फिर इसे तो यह मैं इसमें डाल दे रही हैं अभी, और स्पेचुला भी रखिए क्योंकि स्पेचुला बहुत काम आएगा, आपके पास नॉन स्टिक बरतन है, तो वो भी इस्तमाल कर सकती हैं, या फिर बहुत लोग डबल बॉयलर भी इस्तमाल करते हैं, तो यह देखिए यह अब गैस पर चड़ाएंगे, तो चलिए बनाते हैं गनाश, और गनाश बनाने के पहले, जो मुझे तीन लेयर में काटना है केक को, स्पंच केक को, तो पहले वो काम कर लेते हैं, इसको एक तरफ रखते हैं, उसके बास तो यह गनाश जैसे ही बनेगा, फिर आगे का प्रसेशर शुरू करेंगे. यह जो चॉकलेट है, 200 ग्राम्स चॉक्ट उसमें, अमूल क्रीम, करीब-करीब, एक कप अमूल क्रीम उसमें डाल करके, उसको लगातार चलाती रहोंगी, ताकि वो तल में लगे नहीं और बिल्कुल लंप ना रहे, तो इसको कुछ दे तक चलाते ही रहना है, तो यह देख करूंगी, जो स्लाइसेस किया है हमने उस पर, तो यह देखिए, कितना अच्छा बिल्कुल गनाश तयार हो गया है, बस इसे धीमी आज पर ही पकाया गया है, चॉकलेट पिधल गया है, और कोई लंप नहीं है इस पर, तो यह जो गनाश तयार हुआ है, इसमें से थोड़ा सब, मैं अलग सेपरेट करके रखूंगी, जिसको इसमाल करना है, बाद में केक के उपर से गार्निशिंग में, तो थोड़ा सा इसे निकाल लेती हूँ और बाकी को, इसमें थोड़ा बटर डालने के बाद, उसे रिफरिजरेट करना है, तो यह देखिए, थोड़ा यह अन अपने आप पिघल जाएगा, तो उसे मिलाने के बाद, थोड़ा रूम टेमपरेचर पर कर लेना है, रेफरिजरेटर में रखने से पहले, डीफरीजर में रखना है, और करीब-करीब आदे गंटे उसे छोड़ना है, ताकि ठिक हो जाए चॉकलेट आपका, और उसके लेज़ आगया है चॉकलेट में, और बटर डालने से तो बस और ग्लेज़ होई गया है, तो बस अब मैं ऐसे ठंडा करने डालूंगी, पहले ठंडा करने के बाद, फिर डीफरीजर में रखना है, तो इस तरह हमारा स्पॉंज केक भी अच्छी तरह से कट गया है, लेज मे इसे अलग रख लिया है, और इसके बाद हमें तयारी करनी है, गनाश को, आपके पास अगर एक प्लास्टिक है तो प्लास्टिक में रख लें, यह देखिए मैं डीफरीजर में रख रही है, यह रख भी हमाने, अब इसे करी करी आधे गंटे डीफरीजर में ही रहने देना है, ताकि वो चॉकलेट अच्छी तरह जम जाए, अब यह देखिए, थोड़ा सा गनाश में एक प्लास्टिक पर हलका सा डाल दे रही हूँ ताकि जम जाए और मैं कुछ उसमें से शेप्स वगर निकाल सकूँ ताकि केक डिकोरेशन में काम आए, हलाकि मैं इसे बना कर कराऊंगी की नहीं क्योंकि बिल्कुल से केक बनाना है जैसाकि पसंद है जादे ताम जाम पसं नहीं है तो बढ़्ड़ी उसका है तो उसके पसंद का प्क्याल रखना मनता है, लेकिन जब मैंने चॉकलेट गनाश सामने बनाया है तो मैंने सुछा फिर कभी देकोरेट तो यह मैं थोड़ा सा उसे ले करके रख दे रही हूं और कुछ शेप्स बन जाएंगे तो मैं उसे स्टूर करके रख देंगे इसके बाद यह देखे एक ग्लास लिया है मैंने और अब इसमें यह अगर आपके पास पाइपिंग बैग नहीं है तो आप दूर बगर जो आता है प्लास्टिक उसका भी इस्तिमाल कर सकती है पर यह पाइपिंग बैग मैंने लिया है पाइपिंग बैग हमेशा मैं अपने प कि इस नोजल से मुझे कब कुछ डेकोरेट नहीं करना है बस सिंपल सा उसमें स्प्रेट करने के लिए इस्तमाल करना है तो मैं स्टार नोजल ही यूज कर रही हूं कि अगर गनाश पचिया तो फिर कभी उसे इस्तमाल किया जा सके तो इस तरह से मेरा पाइपिंग बैग अप गएपिंग पाइपिंग बैग में तो फिर नॉजल डालना है तो बस ये नॉजल डाल दिया है मैने करी करी अब आप देखे इसमें डाल करके फिर इसमें कैसे कानाश को डाल लुग लिए ये बड़ा वसए बार सीजर है उससे क्या होता है कि आप जो जा तो फिर आप डेकोरेशन के लिए या फिर आइसिंग के लिए या फिर स्टार बनाने के लिए, फूल बनाने के लिये जो यूज करतें तो वो बहुत इजी रहता और इजी लिसमें आप ट्रांसफर कर सकते हैं तो अब ये देखिए मैं फ्रीजर से निकाल लिया है मैंने अब इसे बीटर से इसे थोड़ा बीट कर लूँगे बीट करने के बाद इसका जो कलर भी है वो भी थोड़ा चींज होगा तो इसे बीट करने के बाद फिर मैं इसे ट्रांसफर करूँगी पाइपिंग बैग में तो ये आप देखते जाएए कि बीट करने के बाद कैसे उसमें ट्रांसफर करती हूँ तो आए इसको ट्रांसफर करते हैं इसमें ये पाइपिंग बैग में इसको ग्लास में हमेशा इस तरह से कर लेने से बहुत आराम से आपका जो ये गनाशेस में आ जाएगा इसको अच स्पेचुला अगर आप यूज करती हैं तो यह तो बहुत बढ़िया से बिल्कुल फुल जरा भी आपका वेस्ट नहीं होगा, यह अच्छी बात होती है, स्पेचुला जो है बड़ा हेल्फुल होता है, तो इस तरह से पूरा यह जो है, यह गनाशिस में डाल दे रहे हैं, तो यह देखिए, अच्छी तरह से कर लिया हमने, अब इसको एक तरफ रखते हैं, और साथ में यह मैंने थोड़ा यह चॉकलेट चिप्स भी रखा है बीच में डालने के लिए, तो यह अब इसका इस्तमाल होगा, तो इस पे अब शुरुवात करते हैं, केक की गार्नेशि आइसिं, तो यह देखिए, यह पैलेट मैंने लिया इसके लिये, केक के लिये, तो सबसे पहले, इसमें थोड़ा सा एकदम सेंटर में, ताकि केक जो है, बिलकुल इस पे स्टिक हो जाए, यह थोड़ा का नाश्मान इसमें डाल दिया, तो यह देखिए, इसको शुरुवा कर दिया मैंने, यह एक लेयर डाला है इस पे, और इसके बाद फिर यह थोड़ा सा शुगर सिरफ बना के रखा है मैंने, तो हलका सा शुगर सिरफ जो है, अफल का थोड़ा-थोड़ा ही, इसमें डाल दें, तो यह मौस्ट रखेगा केक को, और इसके बाद, यह केक करके फिर, इसको अब थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाएंगे, पतला-पतला लेयर, फिर पैलेट नाइफ से इसको थोड़ा बराबर कर लेंगे, क्योंकि ऐसे तो आप इसका इस्तमाल पैलेट नाइफ से सीधा ही कर सकती है, लेकिन क्या है कि कभी-कभी even नहीं आएगा, इसलिए अगर आप पाइपिंग बैग यूज़ करते तो जादे अच्छा रहेगा, तो बहुत जादा ना डालके, थोड़ा डाल देते हैं, ना काफी है, अब पैलेट नाइफ अगर आपके पास है, तो उसको इस्तमाल करें नहीं, तो सिंपल सा जो नाइफ भी होता है, फ्लाइट सा, यह देखे पैलेट नाइफ है, रखा मैंने, बस, इवेन कर देना सिर्फ, इस तरह से इवेन हो गया, अब इसमें थोड़ा सा यह चौको चिप्स डाल देते हैं, यह आपके पास अगर है तो, इसके बाद दूसरा लेयर डाल देंगे, सेम प्रोसीजर करना है फिर से, स्क्रेपर है, इस से थोड़ा सालका सा एज कुक कर सकते हैं, तो यह एक्स्ट्रा जो आपका केस है, चौकलेट का वह भी निकल जाएगा, और इसमें एक डिजाइन सा आ जाएगा, यह देखिए, अब इसी से इसकी ना, सफाई भी कर लेते हैं, थोड़ा थोड़ा इसमें यह दाने शिंग कर दे रही हूं, तो यह देखिए, चोटे-चोटे से गोल्डन बॉल्स हैं, इसको चारो तरफ इसके केक के एजेस में डाल दे रही हूं, और साइड साइड में चॉक्रेट चिप्स जो मेरे पास था, वो मैं इसके साइड में भी डाल दे रही हूं, देखिए, अब किस तरह से बिल्कुलिक क्लीन देख रहा है मेरा केक, हलाकि मुझे लगा कि थोड़ा और even होना चाहिए था, बट somehow मैंने manage कर लिया और यह देखे, सबसे महीन नोजल से ऐसे happy birthday भी लिख लिया, तो मेरा केक देखे तयार है, थोड़ा इसमें हलका फिलका design बाढ़ना ना बागी था, उसो चबना ही दे, क्योंकि सार्थक का बद्डी है, तो उसके लिए बन रहा है और उसे बिलकुल बहुत ही साधा साधा केक पसंद है, इतना भी design बना दिया मैंने, पर उसे बिलकुल ही जदा design जदा क्रीम पसंद नहीं है, इसलिए मैंने simple ही बनाया था, यह देखे यह बना दिया मैंने, तो यह फिनिशिंग हो गया है अब जादा कुछ नहीं करना है क्योंकि फिर साहता को पसंद नहीं आएगा तो मैं अब इसे रखती हूँ फिर साहता का इंतजार करती हूँ तो जैसे आएगा उसके आद फिर केक काटेगा तो यह करीब करीब बिल्कुल तयार है इसमें थोड़ा मैंने जो हार्ट शेप का वो जेम्स की तरह वो बटन्स आते हैं एटेवल वो डाला था और बाद में एक कैंडल बाकि इसमें कुछ भी आड़ ने किया बलकि अब जो तयारी हो गई है तो इसको मैंने कुछ देर तक फ्रिज में रख दिया था तक कि अच्छे तरह सेट हो जाए तो यहां देखे दोस्तों मेरी तयारी यह जो कार्ट आप देख रहे हैं यह भी मैंने बनाया है और यह बना कर फिर वहीं पर रख दिया और वह बस अपने जॉब से वापस आ रहा होगा बारा बज़ रहा है इधर बारा बज़ रहा है केक तयार है और उधर टी- पसंद आएगा उमीद है तो बस आभ इंतजार करते हैं उसका हम लोग मैच देखने में बैस थे तो मैंने सोचा एक क्लिप ले लूँ हिलकी खुलकी आवाज आपको टीवी के आही रही होगी तो ये देखिए ये नन्ना सा हमारा वियान तो शिकर दीपती और वियान का रात म नहीं एक मेंसेज आया आप भी सुनिये बोलो हैपी बर्थ दे आई यू बुब आई चाचु आई लव यू एक किसी देखिए तुम मेरे कहल से साता के लिए बेस्ट था वियान के तरफ से और ये कुछ तस्वीर है बर्द्य बॉय की आप देखिए और बस आखिर में उसने केक काटा वो भी आप देखिए तो इस तरह से आज का दिन बहुत ही शुप बीता सुन्दर सा एक सरल सा घर पर ही हमने उसका जन दिन मनाया फिर दूसरे दिन हम लोग यानि कि तीस तारीक की शाम को हम लोग फू भी गए तो बताएगा दोस्तों आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा और अपने दोग्तों के साथ शेयर भी कीज़ेगा और अपने पृति प्रिया भी दीज़े और अपने शुक्कामनाएं भी वेजिए अश्विन की बर्दे पर तो ये देखे केक कट चुका है और इसे मैं आपको दिखा रहे हो कि कितना सॉफ्ट और अच्छा बना तो उमीद है आपको अच्छा लगा होगा शुक्रिया शुगरात्री अज़ जुगरात्री